Hello friends, Ruby's cookbook में आप सभी का स्वागत है। शाम का टाइम है और कुछ गर्मा गर्म खाने का मन कर रहा है तो चलिए बनाते हैं प्याज और आलू से बनी भजिया। इसके लिए तीन बड़े साइज का प्याज को लंबा लंबा पीस में इस तरह से काट कर लिए हैं। इसका पूरा लेयर्स को हम अच्छे से खोल लेंगे और दो आलू का छिलका उतार कर इसको कद्दूकस करके लिए हैं। और ये आलू को अच्छे से दो तीन पानी से धो के इसका स्टार्च को हम निकाल कर प्याज के साथ ऐड कर लेंगे। आप प्याज का पकौड़ी तो बहुत बार ऐसे ही बनाया होगा। इस तरह से थोड़ा सा आलू को कद्दूकस करके ऐड करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसके साथ ही थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस करके लिए हैं, तीन चार हरी मिर्च को बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। इसके साथ ही ऐड करेंगे बारीक चॉप किया हुआ धनिया पत्ता, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, उसके बाद दो चम्मच बेसन। बेसन हम बहुत ज़्यादा यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे। इसके साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच चावल का आटा। इससे हमारा पकौड़ा जो है बहुत ही कुरकुरा बनेगा। उसके बाद इन सभी चीज़ों को बिना पानी डाले ही हाथों से मसलते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज और आलू में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है तो इसको जब आप हाथों से मसलते हुए मिक्स करेंगे तो ये पानी रिलीज़ करेगा और ये मिक्स हो जाएगा। अगर आपको ज़रूरत पड़े तभी आप एक दो चम्मच पानी ऐड करें। तो देखिए ये प्याज और आलू अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इस मिक्सचर का थोड़ा सा पोर्शन इस तरह से हाथों में ले लेंगे और इधर एक कढ़ाई में ऑयल को अच्छे से हमने गरम कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पोर्शन इस तरह से हम डाल देंगे, बहुत ज़्यादा इसका शेप नहीं देंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे और एक मिनट पकने देंगे, उसके बाद इसको पलट देंगे। फ्लेम यहाँ पे हाई नहीं रखिएगा, नहीं तो भजिया ऊपर से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो देखिए इसको उलटते पुलटते गोल्डन क्रिस्पी कर लेना है। ये भजिया को पकने में छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम में लग जाता है। तो देखिए उलटते पुलटते ये गोल्डन क्रिस्पी हो गया है। तो इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए फर्स्ट बैच का भजिया हमने निकाल लिया है। अब नेक्स्ट बैच का भजिया को भी हम इस तरह से डाल देंगे और इसे भी उलटते पुलटते गोल्डन क्रिस्पी कर लेंगे। आप जब प्याज का भजिया बनाते हैं वो खाने में टेस्टी तो लगता है, पर इस तरह से एक बार बनाकर देखिए, आलू प्याज का इस तरह का भजिया बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। और ये भजिया बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। तो देखिए उलटते पुलटते ये भजिया भी गोल्डन क्रिस्पी हो गया है, तो इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी कुरकुरा भजिया बनकर तैयार है। इसे अपना फेवरेट ग्रीन चटनी चाहे टोमेटो सॉस के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। अगर आपको ये आलू प्याज का क्रिस्पी टेस्टी भजिया का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.